नमस्ते दोस्तों मैं पंकर जैस्वाल, Faculty Representative Faculty of Commerce MS University from All Gujarat Students Union मैं आप सभी Faculty of Commerce के Students को और University के सभी Faculty के Students को मैं एक अपडेट सरी करना चाहूँगा और यह अपडेट जो है वो holiday की update है कल यानि कि 29th March 29th March को University में officially holiday है और Faculty of Commerce में भी officially holiday है मैं आप सभी को बदा दूँ कि कल कोई भी lectures किसी भी year के conduct नहीं किये जाएंगे 1st year, 2nd year, 3rd year और Master of Commerce में previous year, final year या फिर पीजे डिप्लोमा सेम जो others faculty है उनके में जो lectures है वो कल conduct नहीं होंगे क्योंकि कल जो है वो good Friday है और good Friday के दिन जो officially holiday है वो university के दोरा declare की गई है तो कल कोई भी lectures नहीं होंगे साथ साथ मैं मैं आप सभी को बदा दूँ कि जो office work है faculty level का और उसके बाद में जो university head office का जो office work है वो भी close रहेगा तो अगर आप सभी students mark set collect करने के लिए आ रहे है या फिर कोई document करने के लिए आ रहे है या कोई document permission के लिए आ रहे है या फिर किसी inquiry के लिए आ रहे है तो कल का दिन जो है वो नई होगा क्योंकि कल holiday है और चुटी है तो यह जो update है यह बहुत ही important ही क्योंकि बहुत सारे students जो पैसे होते हैं जिनको पता नहीं होता है और कहीं ने कहीं वो उस दिन आ जाते हैं तो अगर कहीं आप दूर से आ रहे हैं तो इसको follow करिएगा कल यानि कि 29 मार्च 29 मार्च को officially holiday declared की गई है university के द्वारा हर एक faculty में और जो lectures है वो भी suspend किये गए